मैं ये स्विट सिंग और मैं आपको प्टा रहा बच्छो आधं़निक भारत और आधं़निक भारत में हैं काफी दियो कर दिये और आज इस वीडियो में हम पढ़ेंगे राजपुत राजजे ये अर्थात राजपुत राजजे को हम डिस्क्रस करने जा रहे हैं तो देखो बच्चो अगर मैं भारती इत्यास की बात करूं और विसेस रूफ से आलोवर इंडिया या इस्टेट विसेस में या जो भी परिष्चाय आजज़ित होती हैं उसमें अगर राजपुत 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 की बात करूं तो हमें दो तिन सास्था की महत्पूर्ण रहे हैं एक तो आपको महारान प्रताब को पढ़ना होता है और दोसरा आपको मिर्जा, राजा, सवाई, यह सिंग को पढ़ना होता है. ठीक है North तो अगर मिर्जा राजा सवाई जे तो जो महारान प्रताफ हैं उनको तो हम पढ़ते हैं कहां पर जब हम अकवर पढ़ते हैं तब तो उनका थियास तो वहां पर आता है वो एक प्रकार से मिडिवल हिश्टी का ही पार्ट है लेकिन जब हम बात करते हैं आधुनिक भारत की जब बात आती है उत्तरत्र मुगलकाल की ना उसके पस्तत की बात की घानी है एक नाम हमारे जिहन में आता है अब वो नाम जिहन में आता है हमारे मिर्जा राजा सवाई जैसिंग को यानि कि हमें इस वाले पार्ट में पर्मुक रूप से पढ़ना है मिर्जा राजा एक्षाओं में पोछे जाते हैं ठीक है तो आप हैं डालेंगे छोड़े से एड़ जाप चोड़े सा टॉपिक है राजपूत राज्य और राजपूत राज़य मैं जो आपको पढ़ाने जा रहा हूं वह आपको इस पेसली मिर्जा राजा सवाईजा सिंग को ही डिसकस करने जा रहा हों क्लियर ठीक तो बचा सुरूबात करते हैं ठीक है सबसे पहले हम सुरूबात करेंगे आज जो राजपूत राजज्य क्टो राजज्य पो कौन सा परना है वच्छा आमेर है कहां पर तो आमेर की बढ़तमान की वात करें जैपूर तो आमेर राज जी के जो सासक थे जिनका नाम मैं यह कहूं तो राजपूतों में जो सर्वो परी सासक रहे हैं उनका नाम है मिर्जा राजा सवाई जैसिंग ठीक है तो कीवल कीवल हमें क्या पर , नामेर भरतमान में जैपूर राज्ये हैं नहीं को पढ़ता है इनहीं से हमारे बहुत सारे प्रस्न पूछे जाते हैं क्लिये तो शुरुवात करें मिर्जा राजा सवाई जैसिंग को पढ़ने का कारण यह है कि जो भी परिष्चाएं होती है उसमें राजपुर्ट सासकों से आदुनिक भारत के अंतर केवल केवल इनहीं से प्रसना आते हैं और राजपुर्ट सासकों से नहीं पूछी आते हैं कि फिर वो रीजिनल हिश्ट्री हो जाएगी किस की आपका राजिस्तान की अगर छेतरी थ्यास पढ़ाया था राजिस्तान का तो बहां पर तो राजपुर्टों के थ्यास बहुत खतना गरा है तो वह हमें नहीं पढ़ना एक उपादी कहती मिर्जा राजा की उपादी दूसरी उपादी कहती सवाई ठीक है दो उपादियां थी अत्तव इनका नाम बना मिर्जा राजा सवाई जैसिंग तो मिर्जा राजा की उपादी थी वो दिती मुगल सासक जहादार शान है जहादार शान है और जबकि बच से दुभा कौन सा पुरंदर की संधी में जो न्यूसी वाजी को पराज़ित किया तरह वहां पर वह सबसे महत्म पूर रहा है इंकी राजधानी क्या थी वक्ष्य इन्की जैपर के संस्तापक तो आप कहा दोगी राजा जैसेंग ठीक है कभईथिस च तिस ले घपर की तो 1727 डूसरी बात जैपर जो सहर बसार आप से पिंक सीटी की ना में जो जानते हो न तो जैपर जो बसार गोई जापी फोल forward में करील को ऐसका बढ़ कारता और से तेक्टफर तो अंपने हो नम heater आपको आगे बताओं आप नेस्ट पॉइंट लिखते चलना एक ग्रंथ है जी मुहम्मद साही ग्रंथ है जिसकी रचना किस ने कराई थी मिर्जा राज्या सवाई यह सिंग नहीं कराई थी बताउं नेों बचाँ दो अरशो मेद्या किये थेदी जो अरश्मेघ यक यह जड़ी किये थे यह अपने आप में एक अलग बात है कि आदुनिक भारत में हम प्राश्री बहुत सारे साथ कि आश्मेद्य करने वाला साथ साथ क है किमाल राजपूत में कौन थे तो आहना तो यह दोगना आपको दो आश्मेद्य कि पोछाए जैसें ने इसके साथ मैं आपके इनकी बिस्न से इननों और दो-चार बाते बता हूं इन्हों बच्चा क्या गाता है मिरे या सवाई सेंग ने OFF बएद साला की इस्टापना की थी Aa यहोंत जाद पोछा जाता है पांच 회ब सालाओं की असिता नाकिशा । पांच बेद साला समझते ऑन गाता है यहाथ न सक tuck di तो आपसा पीट साल यहोषी अंड कि फ़दे तो दो तो बच्चा यूपी में थी एक तो ति आपके मत्रह में विपा आपकी बारांसी में कि एक पारांसा सी एक लाम चे उद एक ले मह एक भिसा उज्जाइन में उज्जान मध्यापरदे автомक faut скорее और श्यापर में तो इन्होंने पुल मिलागर के पांच बेच साला की इस्तापना की थी तो आपको ऑफ्सन देना पड़ेगा नेश्ट इन्हों दो युद्ध लड़े थे इनके दो युद्ध है एक तो अनकर युद्ध है पिल सुद्ध का युद्ध हो है कि बीजुद्ध में मराठों को पराजित कि युद्ध हो मंदिसार का युद्ध है मंदस्वार का युद्ध है और यह जैसिंग को राजा जैसिंग को पराजित किया हरा दिया था एक बार जीते हंए एक बार हरे थे क्लियकर और इनकी इस से अपश्छ मुत हैं तो रॉह सबहें soci दूरा बंटत्य हो दो है तो में एक ओलाभ वार को नहीं पढ़ाए इसके लाभ थोड़ा सा किरल के बारे में और थोड़ा सा आपका वगेल खंड की विसे में बस एक वीडियो और बनाऊंगा वह पंदेवी सुन्ट की वीडियो रहेगी बस उसके बाद माराथा राजें प्रिवेश करेंगे माराथा पढ़ाने के वस्चात मैंने जो सोचा है पहले मेरा मन अगर वह बत्ति अगर उनको कबर कर ले तो बिस्वास करो आधनी भारता आपकी मुठी में बंडे एक्जाम यादर जो भी एक्जाम है आपकी मुठी में कम से कम ना तो 50% आधनी भारता को मुठी में आ जाएगा ठीक है तो इसलिए माराथा के बाद मैं आपका गवर्ण अगर आज की वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर केजिएगा ओके धन्यवाद वच्छा बहुत बहुत धन्यवाद कि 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 कि